सुबह सुबह जगने के बाद सुबह सुबह जगने के बाद आप धर्ती पर पैर ना रखें बलकि ये चीज रखें आज के वीडियो में यही बता रही हूँ और अगर आप ऐसा कर लोगी ना तो यकीन मनो आपके सब काम बनने लगेंगे आपने जो चाहा वो होने लगेगा आए जानते हैं वो चीज कौन सी है मित्रों ये तो सहर सी प्रक्रिया है कि हम जब सुबह उठते हैं तो पैर धर्ती पर ही रखेंगे इसके अलावा कोई और विकल्प नहीं है लेकिन आज मैं आपको ऐसी ट्रिक बता रही हूँ जिससे आपको मेरी बात बहुत अच्छे से समझ में आईगी मैं हूं डॉक्टर उमा श्री मैं एक जोतिशी हूँ आप जानते ही हैं रेकी हीलर हूँ एंजल हीलिक करती हूँ मैं आप उसे संपर कर सकते हैं अपनी कुंडली का परामर्श ले सकते हैं तो आई आज का वीडियो शुरू करते हैं मित्रों सुबे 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 जब आप जगते हो और जब आप पैर रख देते हो धरती बार तो आपने एक चीज़ सोचिए कभी कि जो धरती है ना जिस पर हम रह रहे हैं प्रत्वी पर हम रह रहे हैं हम सभी ग्रहों की तो पूझा करते हैं टाइम टू टाइम हम सुर्य देव को आरगी देते हैं चद्रमा को आरगी देते हैं विबिन ग्रहों की विबिन तरीके से पूझा करते हैं नवग्रहों की पुजा करते हैं, दान जाप करते हैं, लेकिन प्रत्वी माता का क्या, प्रत्वी माता को तो दिनो दिन गंदा कर रहे हैं, आप परियावरन प्रदूशित कर रहे हैं, नदियां गंदी कर रहे हैं, ब्रक्षों की कटाई कर रहे हैं, सब चीज उलट- पर आप रह रहे हो, उसके बारे में आपने क्या सोचा है, पहली चीज तो हर तरह के प्रदूशन से बचाईए, व्रक्षा रोपन को बड़ावा दीजिए, इसके साथ सा सुबह सुबह का जो मेन आज का वीडियो बनाया है, मैंने उसमें आपको क्या करना है, सुबह सुबह हलका सा करना है ये, फिर आप उतर ये विस्तर से, आप ऐसा कर सकते हो, लेकिन चलिए आप ऐसा भी नहीं कर सकते, आप कहेंगे हम तो पहले धरती पर खड़े ही होगे, तो खड़े होने के बाद ठीके आप ऐसा भी कर सकते हैं, सेकंड ऑप्शन के रूप में, बागी कोशि करें, जैसे कि धरती है, फर्ष करके अपने माथे पर लगाएं, ये भी आप कर सकते हैं, सुबह सुबह कोईन आप धरती पर रख दीजिए, और फिर उस कोईन को उठा कर माथे पर लगा कर किसी भी मंदिर में चड़ा दीजिए, और प्रत्वी माता की जैकारा लगाते एक चीज़ का और ध्यान रखना है कि पैर आपके हमिशा साफ होने चाहिए, धरती पर आप जब इना चपलों के चलते हो, तो धरती को कितना गंदा करते हो, अलगी पैर भी हमारे शरीर का वैसा ही महत्वपूर्ण पाट है जैसा कि हाथ, लेकिन हम प्रणाम हाथ से ही करते है निवां, हम हाथ से टच करके बड़े बुजुर्गों के पैर छूते हैं, हम नमस्ते करते हैं,तो बस वही प्रोसीजर आपको अपनाना है, धरती माता को प्रनाम करके अपने माते पर लगाएं, नमस्ते कीजे। दरती माता को, और फिर आप कोई भी काम केजे फिर उतर कर आप जो भी काम करना करिए तो इस ऐसा करने से आपके जीवन में चमतकारिक परिवर्तन होने लगे का मित्रों